हेलो मेरे दोस्तों, आज मैं आपके सामने लेकर आया हूँ फेसबुक की ऐसी सेटिंग जिसका यूज़ करके आप अपने फेसबुक प्रोफाइल को या अपने फेसबुक पेज को वेरीफाई कर सकते हैं। जी हाँ, अपने प्रोफाइल पेज को ब्लू टिक कर सकते हैं। तो गाइस, इस वीडियो में मैंने आपको एक एक स्टेप में डिटेल में समझाया है। तो गाइस, एक भी स्टेप आपको मिस नहीं करना है, वीडियो को पूरी देखना है। तो गाइस, अपनी वीडियो को करते हैं स्टार्ट। इसके लिए हम आ जाते हैं अपने फेसबुक पे। तो गाइस, ये मैं फेसबुक पे आ गया हूँ। आप अगर चाहो तो यहाँ पे फेसबुक ऐप की जगह आप ब्राउज़र पे कर सकते हो सेटिंग को, उसमें ज़्यादा बेटर होगी। बट मैं यहाँ पे आपको इस एप्लीकेशन में करके दिखा रहा हूँ इस सेटिंग को। इसके लिए आपको सबसे पहले यहाँ पे ऊपर थ्री डॉट वाला ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक कर देना है। ठीक है गाइज, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। मैंने यहाँ पे क्लिक कर दिया। अब इसके बाद यहाँ पे आपको हेल्प एंड सपोर्ट पे आ जाना है। ठीक है गाइज, हेल्प एंड सपोर्ट पे आ जाते हैं। हेल्प एंड सपोर्ट पे आ जाने के बाद आपको हेल्प सेंटर पे आ जाना है। ठीक है गाइज, हेल्प सेंटर पे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं। अब यहाँ पे कुछ लोडिंग लेगा और लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे इस सर्च का ऑप्शन आ जाएगा। ठीक है गाइज, अब यहाँ पे सर्च के ऑप्शन पे आपको क्या लिखना है, यहाँ पे लिखना है आपको वेरिफिकेशन। ठीक है, बस इतना लिखना है आपको। यहाँ पे आपको सेकंड ऑप्शन सर्च होने के बाद आपको दिख जाता है verification badge. अब यहाँ पे verification badge पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे आपको पहला ऑप्शन दिखाई देगा how do I request a verified badge on Facebook. जो पहला ऑप्शन है, सबसे पहला वाला, इस पे आपको क्लिक कर देना है। ठीक है, अब ये यहाँ पे क्लिक कर दिया है तो अब यहाँ पे इस तरीके से सारा ऑप्शन इसका आ जाता है कि कैसे आपको इसको क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको यहाँ पे एक फॉर्म दिखाई देगा, फिल आउट this form. ठीक है गाइस, आपको ये दिखाई देगा फिल आउट this form. ठीक है, अब यहाँ पे आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। आप चाहो तो यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशंस पढ़ सकते हो अगर चाहो तो यहाँ पे, बट मैं यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को नहीं पढ़ूंगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे फिल आउट this form पे क्लिक कर देता हूँ। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे हमारा जो फॉर्म है यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे इस फॉर्म को हमें फिल करना है। अब यहाँ पे ये पूछ रहा है पहला option, what are you verifying, आप किस चीज़ को यहाँ पे वेरीफाई कर रहे हो, आप अपने फेसबुक पेज को वेरीफाई कर रहे हो या प्रोफाइल को। तो मैं यहाँ पे अपने प्रोफाइल को वेरीफाई कर रहा हूँ, तो मैं यहाँ पे प्रोफाइल पे कर रहा हूँ क्लिक। अगर आप चाहो तो फेसबुक पेज को क्लिक कर सकते हैं अगर आपका फेसबुक पेज आप वेरीफाई कर रहे हो। मैं यहाँ पे अपनी प्रोफाइल को वेरीफाई कर रहा हूँ तो इस वजह से मैं यहाँ पे प्रोफाइल पे क्लिक कर रहा हूँ। ठीक है, अब यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आ गया यहाँ पे कि यहाँ पे आपको कोई डॉक्यूमेंट देना है। अब जैसे कि मैं यहाँ पे इस पर क्लिक कर देता हूँ, या तो यहाँ पे कह रहा है driving licence, passport, national identity card. जैसे कि आप चाहो तो यहाँ पे एक अपना आधार कार्ड दे सकते हो, नेशनल आईडी कार्ड में, या वोटर कार्ड वगैरह दे सकते हो, वो हमारा नेशनल आइडेंटिफिकेशन कार्ड में आ जाता है। टैक्स फिलिंग, आपको टैक्स वगैरह दे रहे हो तो उसकी आप यहाँ पे डिटेल लगा सकते हो प्रिंट करके। आप चाहो तो यहाँ पे अपने घर का जो बिजली का बिल है उसको आप यहाँ पे लगा सकते हो अगर वो आपके नाम पे आ रहा होगा। आर्टिकल्स ऑफ इनकॉर्पोरेशन चाहो तो, इसके बारे में मुझे नहीं पता थोड़ा सा ये किस तरीके का फॉर्म है। अगर आपको किसी को पता है तो आप यहाँ पे जो कमेंट बॉक्स है उसमें आप मुझे एक बार बता दे देना कि ये क्या चीज़ है। तो मैं यहाँ पे नेशनल आईडी कार्ड पे इस पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है गाइस, अब मैं यहाँ से अपनी जो एक आईडी प्रूफ है वो यहाँ से लगा देता हूँ मैं। अब यहाँ से मैंने अपना जो आधार कार्ड है वो यहाँ पे लगा दिया। ठीक है गाइस, अब यहाँ पे यहाँ अब जो सेकंड स्टेप है, सेकंड स्टेप में आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको कैटेगरी सेलेक्ट करनी है, आपका किस कैटेगरी की जो प्रोफाइल है आपके यहाँ पे। तो स्पोर्ट्स, गवर्नमेंट, मैं यहाँ पे डिजिटल क्रिएटर डाल देता हूँ। ठीक है, अब मैंने यहाँ पे डाल दिया डिजिटल क्रिएटर। आप डांसर हो तो डांसर वगैरह भी डाल सकते हो, यहाँ पे सिंगर भी डाल सकते हो। अब मैं यहाँ पे डिजिटल क्रिएटर डाल देता हूँ। अब यहाँ पे कंट्री रीजन पूछ रहा, तो यहाँ पे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अपनी कंट्री इंडिया। ठीक है गाइस, अब मैं यहाँ पे इंडिया डाल देता हूँ अपनी कंट्री, यहाँ पे इंडिया को सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे गाइस थर्ड ऑप्शन आता है ऑडियंस। यहाँ पे ऑडियंस का मतलब है कि आपका जो आपकी जो प्रोफाइल है वो किस तरीके की ऑडियंस को फॉलो करती है। जैसे कि आप डांसर हैं तो यहाँ पे डांसर लिख सकते हो, सोशल इन्फ्लुएंसर हैं तो आप सोशल इन्फ्लुएंसर डाल सकते हो। जैसे कि मेरा डिजिटल क्रिएटर है तो मैं यहाँ यहाँ पे डिजिटल क्रिएटर डाल देता हूँ। ठीक है, डिजिटल क्रिएटर। आप अगर सिंगर हैं तो सिंगर डाल सकते हो, कुकिंग के बारे में बता देते हो यहाँ पे कुकिंग प्रोफेशनल डाल सकते हो। अब आप यहाँ पर निक नेम डाल सकते हो या आपका कोई नाम हो सेकंड वो डाल सकते हो। तो मैं यहाँ पे अपना ही नाम डाल देता हूँ। ठीक है, तो यहाँ पे आपको आपका निक नेम डाल देना है जिस नाम से आपको पब्लिक जानती हो। अब यहाँ पे मैंने नीचे अपना लिंक डाल दिया है। यहाँ पे यहाँ पे बोल रहा है कोई भी पांच लिंक आपको डालने हैं, कोई भी पांच लिंक डाल सकते हो आप, किसी भी सोशल मीडिया के डाल सकते हो, या आपका कहीं पे प्रोफाइल का या कहीं पे आपका फ़ोटो छपा हो किसी जगह पे, पेज पे या पब्लिक में कहीं पे वेबसाइट पे आपका कंटेंट हो। तो मैंने यहाँ पे सिर्फ इंस्टाग्राम का यहाँ पे डाल दिया है, अपना जो एक लिंक है वो यहाँ पे डाल दिया है। आप चाहो तो दो तीन लिंक डाल सकते हो, एक या दो लिंक इनफ है आपके, अगर पब्लिक आपको अच्छे से जानती है तो गाइस। ठीक है, अब यहाँ पे एक लिंक मैंने डाल दिया है इंस्टाग्राम का। अब यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे सेंड कर देना। ठीक है गाइस, अब मैं यहाँ पे सेंड कर देता हूँ। कुछ ही टाइम में 24 घंटे के अंदर आपको यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ जाएगा और उसमें आपको बताया जाएगा कि आपका जो प्रोफाइल है वो सेलेक्टेड हो गया है वेरिफिकेशन के लिए या नहीं। तो इस तरीके से आपको अपनी जो प्रोफाइल है उसको यहाँ पे वेरीफाई करनी है। तो गाइस ये थी हमारी ट्रिक। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक कर देना। अगर आपको इस वीडियो में समझ में आया है कि मैंने क्या बताया तो प्लीज़ कमेंट में एक बार बता देना कि आपको ये ट्रिक समझ में आई है या नहीं। और अगर गाइस आप हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ SCRIBE कर देना। Thank you.